और भाई लोग क्या हाल चाल है? तो तुम लोग बढ़िया एकदम। तो यार आज हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है nelson mandela long walk to freedom. तो भाई तुम्हें ये चैप्टर समझने से पहले ना यार तुम्हें समझना पड़ेगा कि यार ये nelson mandela कौन है, ठीक है। और nelson mandela को जानने से पहले यार हम लोग साउथ अफ्रीका की एक छोटी सी कहानी सुनेंगे, ठीक है। मैं तुम्हें वो कहानी सुनाता हूँ। तो देखो यार साउथ अफ्रीका में ना यार अपार्थाइड सिस्टम जो थी ना, अपार्थाइड बोलो या फिर अपार्थाइड बोलो, यार कुछ लोग इसको अपार्थाइड बोलते हैं, कुछ लोग इसको अपार्थाइड बोलते हैं, ठीक है। तो जो भी तुम्हें प्रोनाउंसिएशन सही लगता है यार वो बोलो तुम, ठीक है। मैं अपार्थाइड बोलूंगा। तो यार साउथ अफ्रीका में ना अपार्थाइड सिस्टम चलता था, ठीक है। और ये सिस्टम यार मतलब ये मुद्दा ना यार बहुत बड़ा मुद्दा था। अब तुम पूछोगे भाई ये अपार्थाइड सिस्टम क्या है, तो भाई अपार्थाइड सिस्टम के अकॉर्डिंग व्हाइट और नॉन व्हाइट जो लोग थे ना भाई उनमें बहुत बड़ा डिस्क्रिमिनेशन होता था, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा भेदभाव होता था। मतलब कि जो नॉन व्हाइट थे वो व्हाइट के एरिया में जा नहीं सकते थे, जो गोरे लोग थे उनके साथ कोई काला बैठ के खा नहीं सकता या फिर कोई नॉन व्हाइट बैठ के वहाँ पे कुछ खा नहीं सकता है, उनके एरिया में जाके काम नहीं कर सकता है। पब्लिक क्या जो पब्लिक सर्विस होती है ना, जैसे कि बस स्टॉप हो गया, सिनेमा हॉल हो गया, ये जितने भी चीज़ होते हैं ये भी भाई सेपरेट था, व्हाइट के लिए अलग था और नॉन व्हाइट के लिए अलग था। और व्हाइट वालों के लिए यार बहुत ही सुंदर मतलब कि एकदम अमीरों वाली जिंदगी जीते थे वो लोग, ठीक है। उनके पास बहुत सारा पावर था। और जो नॉन व्हाइट थे ना भाई वो एकदम मिडिल क्लास में रहते थे, बहुत ही गरीब रहते थे और बहुत ही घटिया सर्विस प्रोवाइड किया जाता था गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। जैसे हमारे इंडिया में यार डिस्क्रिमिनेशन होता है ऊंची जात और नीची जात वाला में, ठीक है, S C S T S वगैरह है इंडिया को। इस स्टोरी को तुम यार इंडिया से रिलेट करो, ठीक है, तब तुम्हें ज़्यादा समझ में आएगा। और सबसे बड़ी बात तो भाई ये थी कि तुम इस सिस्टम के अगेंस्ट में अपनी आवाज़ भी नहीं उठाओगे, आवाज़ उठाओगे तो मारपीट के तुम्हें सब दबा देंगे, ठीक है। तो यार ये एक बहुत बड़ा मुद्दा था, इससे लोग परेशान थे, वो चाहते थे कि यार डिस्क्रिमिनेशन ना हो, भेदभाव ना हो लोगों में। लेकिन यार लोग करे भी तो करे क्या, ठीक है, क्योंकि यार तुम इसके अगेंस्ट में आवाज भी नहीं उठा सकते हो। और भाई इसी भेदभाव में nelson mandela भी पड़े बले हैं, ठीक है। तो यार nelson mandela आवाज उठाते हैं इसके अगेंस्ट में, और जैसे ही nelson mandela इसके अगेंस्ट में आवाज उठाते हैं तो 1964, ठीक है, उन्नीस सौ चौंसठ में यार उन्हें जेल हो जाती है, ठीक है। वहां की गवर्नमेंट उन्हें पकड़ लेती है और देशद्रोही का करार देती है, कहती है ये देशद्रोह है, ठीक है, और उसे जेल में बंद कर देती है। nelson mandela को 1964 में यार जेल में बंद कर देती है। और भाई लगभग लगभग 30 साल nelson mandela जेल में ही रहे। और जेल से बाहर आने के बाद भाई 1994, ठीक है, उन्नीस सौ चौरानवे में यार इलेक्शन हुआ, डेमोक्रेटिक इलेक्शन हुआ साउथ अफ्रीका में, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ पे इलेक्शन होता है ना, वैसे यार वहां भी इलेक्शन हुआ। और जब भाई रिजल्ट आया ना तो चौंका देने वाली बात थी, जो व्हाइट थे ना भाई वो हार गए थे और नॉन व्हाइट की इस बार सरकार बनने वाली थी। nelson mandela और उनकी पार्टी एएनसी, एएनसी मतलब यार अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस, जैसे कि हमारे इंडिया में है आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस, वैसे ही वहां पर एएनसी है अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस। तो nelson mandela और nelson mandela की पार्टी यार जीत गई थी, ठीक है। 400 में से यार दो सौ बावन सीट आए थे, 252 सीट्स उनकी पार्टी को मतलब मिला था, ठीक है। और किसी भी इलेक्शन को जीतने के लिए यार 50% प्लस वन वोट ही चाहिए। अगर 400 सीट है तो उसमें से 200 सीट आधा हो गया 50%, और एक सीट और ले लो, यानी कि 201 सीट भी हो जाता तो वो जीत जाते। लेकिन यार वो बहुत ज्यादा लाए, वो 252 सीट्स लेके आए और वो जीत गए। और भाई इतिहास में 300 साल बाद किसी नॉन व्हाइट की यार पहली बार सरकार बनने वाली थी, ठीक है। इसलिए ये दिन जो है ना भाई, ये बहुत बड़ा दिन था, बहुत ही बड़ा दिन था, ये एक हिस्टोरिक दिन था।
क्योंकि यार 300 साल यार बहुत बड़ा होता है, ठीक है। हमारे इंडिया में भी यार ब्रिटिश इतने साल राज करके गया, सोचो जिस दिन हमें आज़ादी मिलने की खबर आई होगी उस दिन इंडिया में क्या माहौल रहा होगा, ठीक है। वैसे यार यहाँ भी था, साउथ अफ्रीका में भी था, पहली बार यार एक नॉन व्हाइट की सरकार बनने जा रही थी, ठीक है। एएनसी पार्टी वहां जीत गई थी और एएनसी पार्टी ने यार कहा कि nelson mandela को यार वहां का फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बना दिया जाएगा, ठीक है, पहला ब्लैक प्रेसिडेंट। तो यार अब तुम्हें पता चल गया होगा कि nelson mandela कौन है। nelson mandela वो व्यक्ति हैं जो अपार्थाइड सिस्टम के अगेंस्ट ने आवाज उठाई, ठीक है, और 1994 में वो पहले ब्लैक प्रेसिडेंट बने थे साउथ अफ्रीका के। और मैं तुम्हें एक डेट बताता हूं, ठीक है, 10 मई उन्नीस सौ चौरानवे, 10 मई 1994, ये वो दिन है जिस दिन nelson mandela ने शपथ लिया था, प्रेसिडेंट का शपथ लिया था। तो यार तुम इस डेट को याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, 10 मई 1994। और इस दिन को यार, यानी कि 10 मई 1994 को यार उनका शपथ ग्रहण था, ठीक है। तो उसमें यार 140 से भी ज्यादा देश के यार लोग आए थे, ठीक है, लीडर्स आए थे, बहुत सारे लोग आए थे यार, मतलब 1 लाख से भी ज्यादा साउथ अफ्रीकन थे वहां पर, जिसमें से यार मर्द थे, औरत थे, बच्चे थे, ये सब मिलाकर यार 1 लाख से भी ज्यादा उस सेमिनार में प्रेजेंट थे जो कि साउथ अफ्रीका की थे। और 140 से भी प्लस देश से यार लीडर आए थे, बड़े बड़े बिजनेसमैन आए थे यार उनका स्पीच सुनने, ठीक है। क्योंकि यार मैंने कहा ना वो दिन जो था ना भाई एक हिस्टोरिक दिन था, 300 साल बाद यार पहली बार एक नॉन व्हाइट की सरकार बनने जा रही थी। तो चलो यार 10 मई को क्या क्या हुआ मैं वो तुम्हें शुरू से बताता हूँ, ठीक है। 10 मई की सुबह यार nelson mandela उठे और वो कहते हैं कि यार उस दिन एकदम ब्राइट और क्लियर दिन था, ठीक है, एकदम साफ सुथरा और एक चमकदार दिन था। और पिछले कुछ दिनों से यार वो बहुत सारे लोगों से मिल रहे थे, बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टीज से, लीडर से मिल रहे थे, वर्ल्ड के अलग अलग लीडर से मिल रहे थे, वो उनको थैंक्स कहने आ रहे थे जो वो जीत चुके थे ना भाई, एएनसी पार्टी जो उनकी जीती थी वो पहले ब्लैक प्रेसिडेंट बनने वाले थे, इसलिए यार बहुत से लोग उसे थैंक्स कहने आ रहे थे, ठीक है। और उन्हीं के बीच में वो घिरे रहते थे। और आज यार 10 मई को एक सेरेमनी होने जा रहा था, ठीक है, जो कि प्रिटोरिया के यूनियन बिल्डिंग में होने जा रहा था, ठीक है। यूनियन बिल्डिंग जो था ना भाई वो एक ओपन बिल्डिंग था, ऊपर से मतलब कि छत वगैरह नहीं था, ठीक है। और इस सेरेमनी में यार बहुत सारे कलर के लोग आए हुए थे, व्हाइट भी थे, ब्लैक भी थे, ठीक है, और एक आध कलर और मान लो यार, ठीक है, जैसे कि वहां पर एक लाली गोराई तुम कह सकते हो, ठीक है, ब्लैक और व्हाइट का कॉम्बिनेशन, तो वो लोग भी यानी कि डिफरेंट डिफरेंट कलर के लोग आए हुए थे, डिफरेंट डिफरेंट लोग आए हुए थे, ठीक है। और ये एक बहुत ही बड़ा सेरेमनी होने जा रहा था, ठीक है, क्योंकि यार 300 साल बाद पहली बार यार नॉन व्हाइट की सरकार बनने वाली थी। और लोगों के बीच में यार बहुत ही ज्यादा खुशी थी, ठीक है, वो लोग गा रहे थे, डांस कर रहे थे, मतलब यार पूरा मौज मस्ती कर रहे थे वो लोग, वो लोग बहुत ही ज्यादा खुश थे, एक्साइटेड थे। और उस सेरेमनी में यार nelson mandela के साथ उनकी बेटी जेनानी उनके साथ थी, ठीक है। और उनके इस शपथ ग्रहण समारोह में यार पहले व्यक्ति जिन्होंने शपथ लिया था वो थे मिस्टर डी क्लर्क, जिन्होंने यार सेकंड डिप्टी प्रेसिडेंट का यार शपथ लिया, ठीक है, यानी कि सेकंड उपराष्ट्रपति का शपथ लिया। और भाई फिर दूसरे व्यक्ति आए जिनका नाम था थहाबो मेबेकी, और उन्होंने फर्स्ट डिप्टी प्रेसिडेंट का शपथ लिया, यानी कि प्रथम उपराष्ट्रपति का शपथ लिया। और फिर भाई बारी आता है nelson mandela का, तो nelson mandela गए और प्रेसिडेंट का यार उन्होंने शपथ लिया, ठीक है, और वो बन गए साउथ अफ्रीका के पहले ब्लैक प्रेसिडेंट। और फिर भाई वो स्पीच देते हैं, ठीक है, इतने सारे लोग आए हुए हैं सिर्फ उनकी स्पीच सुनने के लिए, तो वो अपना एक स्पीच देते हैं और जो वो स्पीच दे रहे हैं, मैं तुम्हें यार अपने शब्दों में डिक्टो तुम्हें वो सुनाना चाहता हूँ, ठीक है? मैंने यार कुछ ऐड भी किया होगा, कुछ घटाया भी होगा, तो मैं तुम्हें अपने शब्दों में वो सुनाना चाहता हूँ, ठीक है? तो यार ध्यान से सुनना उस स्पीच को। मैं nelson mandela ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि पूरी श्रद्धा और निष्ठा से अपने संविधान का पालन करूंगा, अपने गणतंत्र और उनके लोगों की भलाई के लिए खुद को समर्पित करता हूँ। यहाँ उपस्थित अतिथि और देश विदेश से आए हुए प्रत्येक लोगों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आज हम सब यहाँ उपस्थित हुए हैं इस नई स्वतंत्रता को एक आशा की उम्मीद देने के लिए। काफी लंबे समय से जो भेदभाव हो रहा था इस मानव जाति के बीच, काले गोरे का भेदभाव, अमीर गरीब का भेदभाव, हमें इसे बदलना होगा और एक ऐसा समाज उत्पन्न करना होगा, एक ऐसा समाज का निर्माण करना होगा जिन पर पूरे मानव जाति को गर्व हो। आज तक जो हमारे विचारों को दबाया गया, हमारी आवाजों को दबाया गया, हमें दबाया गया, अब वो सब खत्म होने जा रहा है और अब हमें अपनी ही धरती पे अपने राष्ट्र को चलाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। और मैं वादा करता हूं कि अपने सभी लोगों को गरीबी के बंधन से मुक्त करूंगा और इस देश की किसी भी व्यक्ति के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा। मैं वादा करता हूं कि कभी भी इस सुंदर और पवित्र भूमि पर किसी भी इंसान पर दूसरे के द्वारा दबाव नहीं डाला जाएगा। मानवता की इस गौरवशाली उपलब्धि का सूर्य कभी अस्त नहीं होगा। स्वतंत्रता बनी रहे, ईश्वर अफ्रीका को आशीर्वाद दे। और भाई यहीं पे वो अपना स्पीच खत्म करते हैं, ठीक है। तो यार इन्होंने अपना दुख बताया, कारण बताया और जो वो आगे करने वाले हैं वो सब उन्होंने बताया, ठीक है। और आई होप यार तुम्हें ये स्पीच अच्छे से समझ में आया हो, ठीक है, क्योंकि यार मैंने अपने शब्दों में कुछ लिखा है ऐसे। और भाई फिर जैसे ही स्पीच खत्म होती है लोग तालियां वालियां बजाते हैं, ठीक है। और फिर यार मिलिट्री के द्वारा वहां के जो डिफेंस सिस्टम थी यार साउथ अफ्रीका की, उनके द्वारा यार कुछ प्रदर्शन किया जाता है, ठीक है। जैसे यार हमारे इंडिया में भी होता है, कोई हमारे यहाँ जैसे कि शपथ लेता है प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट का तो गोली वोली छुटती है, बहुत सारे यार होते हैं ना, जैसे कि रिपब्लिक डे वगैरह पर तुमने देखा होगा वॉकिंग होता है, फायर होती है, ठीक है, सैल्यूट वगैरह करते हैं सब। तो वही सब यार अब करने वाले हैं साउथ अफ्रीका के पुलिस और डिफेंस सिस्टम भी, ठीक है। तो यार थोड़ी ही देर बाद यार साउथ अफ्रीका की जेट, हेलीकॉप्टर और ट्रूप कैरियर्स वहां पर अपना एक अद्भुत प्रदर्शन देने आ जाते हैं। वो यार सिर्फ अपना अद्भुत प्रदर्शन देने नहीं आए थे, बल्कि वो डेमोन्स्ट्रेट करने आए थे, यानी कि दिखाने आए थे, साबित करने आए थे अपनी मिलिट्री लॉयल्टी, जो अभी नई गवर्नमेंट बनी है उसके प्रति यार लॉयल्टी रखेंगे, ठीक है, मतलब कि यार लॉयल रहेंगे, ठीक है, उनके प्रति यार वफादारी निभाएंगे। और भाई फिर वहां के हाईएस्ट जनरल, साउथ अफ्रीका के हाईएस्ट जनरल डिफेंस फोर्स, ठीक है, और पुलिस जितने भी थे यार, जिनके चेस्ट पर यार रिबन्स लगी हुई थी, मेडल्स लटके हुए थे, ठीक है, वो सभी के सभी यार सैल्यूट करते हैं। और भाई फिर वो भी शपथ लेते हैं कि वो लॉयल रहेंगे, जो नई सरकार बनी है उनके प्रति यार वफादारी निभाएंगे, इसका वो शपथ लेते हैं, ठीक है। और फिर भाई nelson mandela यार मनी मन सोचते हैं कि ये वही पुलिस वाले थे, ये वही डिफेंस सिस्टम थी इस साउथ अफ्रीका की, जिन्होंने यार कुछ साल पहले मुझे जेल में बंद कर दिया था। 1964 में बंद नहीं कर दिया गया था nelson mandela को, वो अपार्थाइड सिस्टम के अगेंस्ट में इन्होंने आवाज उठाई थी, तो, तो उन्हीं के बारे में ये बता रहे हैं। तो आज से पहले यही पुलिस थी जिन्होंने मुझे यार कैद कर लिया था और जेल में एक बंदी बना लिया था, और आज भाई वही पुलिस मुझे सैल्यूट मार रही है। तो यार ये वो मन ही मन सोचते हैं और खुश भी होते हैं, ठीक है। और फिर वो बताते हैं यार जो इम्पाला जेट था ना भाई, वो एक धुआं छोड़ता है ऊपर में आसमान में, ठीक है यार। इसमें यार ब्लैक, रेड, ग्रीन, ब्लू और गोल्डन कलर का यार धुआं छोड़ा जाता है, जो कि साउथ अफ्रीका के फ्लैग को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। साउथ अफ्रीका का एक फ्लैग बनाते हैं स्मोक से, ठीक है। और भाई जैसे ये प्रदर्शन खत्म हुआ तो वहां पर दो नेशनल एंथम गाए गए, ठीक है। एक व्हाइट पीपल के लिए अलग और एक नॉन व्हाइट लोगों के लिए अलग नेशनल एंथम गाया गया। व्हाइट लोगों के लिए भाई एनगोसी सिकेलेला अफ्रीका नाम का एक नेशनल एंथम गाया गया और नॉन व्हाइट के लिए भाई डाई स्टेम नाम का एक नेशनल एंथम गाया गया, ठीक है। और भाई ये जो डाई स्टेम नेशनल एंथम था भाई, वो मतलब यार पुराना नेशनल एंथम था साउथ अफ्रीका का, ठीक है। और जो नॉन व्हाइट लोग थे ना भाई, उन्हें ये अब तक इनकी लिरिक्स जो थी भाई ये याद नहीं थी। और nelson mandela का ऐसा मानना था कि यार कुछ ही दिनों में यानी कि कुछ ही सालों में ये सब चीजें वो सीख जाएंगे, मतलब कि यार इस नेशनल एंथम का वो लिरिक्स सीख जाएंगे, ऐसा nelson mandela का मानना था, ठीक है। और अब भाई nelson mandela ना अपने पास्ट के बारे में याद करते हैं, अपने उस दुख और दर्द के बारे में याद करते हैं जो व्हाइट लोगों ने उन्हें दिया है, ठीक है। उन्हें क्या क्या कष्ट सहना पड़ा, क्या क्या हुआ, उस सब चीजों के बारे में अब बता रहे हैं। तो भाई वो कहते हैं कि ट्वेंटी सेंचुरी के फर्स्ट डिके में एक वॉर हुआ था जिसका नाम था एंग्लो वॉर, ठीक है। एंग्लो वॉर नाम का एक वॉर हुआ था। उसके बाद और मेरे जन्म से पहले इन्होंने जो व्हाइट लोग थे इन्होंने समझौता किया और ये प्रथा लागू किया जहां पर हम लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता था, ठीक है। और अब भाई लास्ट डिकेड में यानी कि ट्वेंटी सेंचुरी के ही लास्ट डिकेड में भाई ये प्रथा अब खत्म होने जा रही है, ठीक है। और उसके जगह पे भाई एक नई प्रथा लाई जा रही है जिसमें भाई सभी को उसके राइट्स मिलेंगे, उसकी आजादी मिलेगी, ठीक है, और कभी भी भेदभाव नहीं होगा। और भाई कलर के रिगार्डिंग तो भेदभाव नहीं होगा पक्का। और अब भाई वो बता रहे हैं कि ये जो दिन था ना भाई वो हजारों लोगों की कुर्बानी के कारण ही आया था, ठीक है। ऐसा नहीं था कि nelson mandela वो पहले व्यक्ति थे जो उठे और इस सिस्टम के अगेंस्ट यानी कि इस डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट में उन्होंने आवाज उठाई और उन्होंने जीत पा ली। नहीं भाई, इससे पहले भी यानी कि nelson mandela से पहले भी यार बहुत सारे लोग आए इस प्रथा के अगेंस्ट में यानी कि इस डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट में यार उन्होंने आवाज उठाई, ठीक है, और अपनी जान गंवा दी, अपने आप को बलिदान कर दिया, देश के लिए न्यौछावर कर दिया। और भाई वो फिर खुद से कहते हैं कि मैं उन्हें धन्यवाद भी नहीं कह पाया और वो ये भी नहीं देख पाए कि उनके बलिदान ने भाई क्या प्रभाव लाया है, ठीक है। उनके बलिदान से भाई क्या प्रभाव आया है साउथ अफ्रीका में, क्या चेंजेस आए हैं, वो भी वो नहीं देख पाए, ऐसा हमें nelson mandela बताते हैं। और जो भाई अपार्थाइड सिस्टम की जो पॉलिसी थी ना भाई, उसने एक बहुत ही गहरा घाव हमारे ऊपर छोड़ दिया है, ठीक है, जो कि भाई आसानी से तो नहीं भरने वाले हैं, इसके लिए कुछ साल लगेंगे, कुछ साल बीतने के बाद ये घाव धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। अब कोई भी इंसान यार इतनी जल्दी तो कोई भी चीज नहीं भूल सकता है, उनके साथ जो अत्याचार हुआ है भाई वो एकदम से तो नहीं भूल सकते ना भाई, थोड़ा वक्त लगेगा, उनके साथ घुल मिल जाएंगे और फिर धीरे धीरे यार वो सब ये चीजें भूल जाएंगे, ऐसा nelson mandela का मानना था। और अब भाई वो बताते हैं कि वो कौन कौन लोग थे जिन्होंने nelson mandela से पहले भी आवाज उठाई थी और अपनी जान गंवाई थी, ठीक है। वो थे Oliver Tambo, Walter Sisulu, Chief Luthuli, Yusuf Dadoo, Bram Fischer, Robert Sobukwe. ये वो सारे लोग थे जिन्होंने nelson mandela से पहले इस प्रथा पे आवाज उठाई थी, ठीक है, इस डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट में आवाज उठाई थी। और nelson mandela कहते हैं कि यही वो साहसी और ज्ञानी लोग थे और शायद ही इनके जैसा आप कोई पैदा होगा, क्योंकि यार ऐसा नहीं है कि कोई भी आज के जनरेशन का आदमी आएगा और इनके जैसा बन जाएगा, ठीक है।
वो कहते हैं कि इसके लिए उन्हें कष्ट सहना पड़ेगा, उनको पीड़ा सहना पड़ेगा, उन्होंने जो सहा है ना, वो सहना पड़ेगा, तब जाके वो इनके जैसा बन पाएँगे। वो कहते हैं कि हमारे इस देश में, यानी कि साउथ अफ्रीका में खनिज बहुत सारे हैं, ठीक है, बहुत सारे मिनरल्स हैं, बहुत सारे डायमंड्स हैं, बहुत सारे हीरे हैं, लेकिन इनसे बड़ा हीरा कोई नहीं है। ये जो लोग हैं ना यार, यही nelson mandela के लिए हीरे हैं, ठीक है, असली हीरे यही हैं, जो भाई नेचर वाइज अच्छे हैं, सीधे हैं और भाई डायमंड से भी प्योर हैं। उनके लिए भाई डायमंड का कोई मायने नहीं है, उनके जो लोग हैं भाई वही डायमंड के इक्वल हैं। और फिर वो कहते हैं कि इन्हीं लोग से मैंने संघर्ष करना और साहस सीखा है। वो बताते हैं यार कि कैसे समय समय पर एक औरत या एक महिला अपने विचार के लिए, अपने आइडियाज के लिए भाई लड़ भी लेती थी, ठीक है। वो कहती थी नहीं मेरे आइडिया सही है, तो वो कहते थे नहीं मेरे आइडिया सही है, ठीक है, उस पर वो लड़ भी लेते थे। और भाई जब कोई अटैक करता था ऐसा नहीं है कि वो तलवार वलवार लेके आया फिर चक्कू वक्कू लेके आ गया और अटैक कर दिया, ऐसा नहीं होता था, ठीक है। वो भाई अपने विचार से ही अटैक करते थे, ठीक है, उसके अगेंस्ट में बात करते थे, बिना कुछ तोड़े हुए, बिना अपना ताकत को दिखाए हुए, अपने स्ट्रेंथ को बिना शो किए हुए वो लड़ते थे, ठीक है। उनके विचार के सामने हिम्मत से डटे रहते थे और उसे जूझते थे। साहस का मतलब यार डर को भगाना नहीं है, उस पर जीत पाना है, ठीक है। एक साहसी व्यक्ति वो नहीं होता जो डरता नहीं है, बल्कि वो होता है जिसने अपने डर पर जीत पाया होता है। और भाई ये एक गजब की लाइन है, ठीक है। मैं तुम्हें इसे एक एग्जांपल से समझाना चाहूँगा। अब मान लो भाई तुम्हारे क्लास में यार कोई ना कोई ऐसा लड़का जरूर होगा जो बहुत ही ताकतवर होगा, वो किसी से नहीं डरता होगा, ठीक है। मतलब कि मारपीट हुआ तो बुला ले भाई, मार हो गई आजा बस तू, वो डंडा वंडा लेके आ जाएगा, ठीक है। लेकिन भाई जब उसी इंसान को तुम कहो कि भाई टीचर से ही सवाल पूछना, तो वो नहीं पूछेगा, ठीक है, क्योंकि भाई उसके अंदर वो साहस ही नहीं है, वो जिगरा ही नहीं है कि वो टीचर से खड़ा होकर पूछ दे ये सवाल। और वहीं दूसरी और भाई तुम्हारे क्लास में एक लड़की होगी जो बहुत ही पतली दुबली होगी, लेकिन भाई वो टीचर से हर बार सवाल पूछती होगी, क्योंकि उसके अंदर भाई वो जिगरा था, वो साहस था, ठीक है। तो ऐसा नहीं है भाई कि कोई भी व्यक्ति अगर डरता नहीं है तो वो बहुत ही जिगरे वाला इंसान है, फिर उसके अंदर बहुत ही साहस है, क्योंकि यार साहस को लाने के लिए डर को भगाना नहीं, डर पर जीत पाना होता है। और अब भाई nelson mandela बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि कोई भी बच्चा अगर जन्म लेता है तो वो जन्म से ही हेट करना सीख जाता है, काले गोरे में फर्क पहचानना सीख जाता है, ठीक है। उसे सिखाया जाता है और उसे भेदभाव करना ही है जात के प्रति, स्किन कलर के प्रति, ठीक है, तो उसे वो चीज सीखनी पड़ेगी। और अगर भाई वो हेट करना सीख सकता है ना भाई, तो वो लव करना भी सीख सकता है, ठीक है। अब ऐसा थोड़ी यार कोई भी बच्चा पैदा हुआ तो बोलेगा भाई तू काला है, चल भाग यहाँ से, मैं तेरे से बात नहीं करूंगा, ऐसा थोड़ी ना होता है भाई, उसे लोग सिखाते हैं, ठीक है। और अगर तुम उसे हेट सिखा सकते हो तो भाई तुम उसे अच्छाई भी तो सिखा सकते हो ना। और भाई नफरत करना सिखाने के लिए तुम थोड़ा एफर्ट भी डालना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ये जो प्यार है ना भाई, वो नेचुरली आता है, अपने अंदर से आता है। और ये बात वो भाई देख चुके हैं, ठीक है। उन्होंने कब देखा था भाई, वो जब जेल में थे ना, तब वो उन्होंने ये बात को नोटिस किया था, उन्होंने इस बात को रिकॉग्नाइज किया था। जब भाई इन्हें कैदी बनाया गया था 1964 में, याद है ना, और जब उस समय इन्हें कैदी बनाया गया था ना भाई, तो वो लोग उन्हें मारते थे और मार मार के भाई जब अंतिम पोजीशन पे पहुंच जाते थे ना, तो भाई उन्हें भी एक समय के लिए दया आ जाती थी, यार कितना मार खाएगा यार ये, उन्हें भी एक समय के लिए दया आ जाती थी। और तब उन्हें एहसास हुआ कि हाँ हर इंसान के अंदर ये दया नाम का चीज ना भाई छुपा हुआ है। तुम भले यार एक दूसरे से कितना भी नफरत कर लो, लेकिन तुम्हारे अंदर ये दया जरूर है। नहीं समझ में आया? चलो एक एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लो तुम दो भाई हो, ठीक है, और तुम दोनों हमेशा ही लड़ते रहते हो, ठीक है, तुम्हारे यार छत्तीस का आंकड़ा चलते रहता है तुम दोनों के बीच में, तुम हमेशा ही लड़ोगे, मारपीट करोगे, तुम उसको मारोगे वो तुम्हें मारेगा। लेकिन वही भाई कोई दूसरा इंसान आके अगर तुम्हें उससे मारने लगता है, कोई गुंडा आ जाता है फिर कोई आ जाता है, अगर तुम्हारे भाई को मारने लगता है, तो तुम भाई जाकर तुम अपने भाई को जरूर बचाओगे। भले यार तुम कितना भी लड़ते हो ये कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन तुम जाकर उसे बचाओगे तो बचाओगे। और यही तो है भाई, तुम्हारे अंदर वो दया छुपी हुई है, ये नेचुरली आता है भाई, ठीक है। और अगर भाई इससे भी फील नहीं आया तो भाई स्कूल वाला एग्जांपल ही ले लेते हैं ना भाई। मान लो तुम्हारे क्लास में यार लड़के लड़की में यार झगड़ा होते रहता है, ठीक है, गर्ल्स ग्रुप अलग रहती है, बॉयज ग्रुप अलग रहते हैं, वो आपस में लड़ते रहते हैं। तुम भले यार अपने इंटरनल मैटर पे कितने भी लड़ लो, तो अपने क्लास में भाई कितने भी लड़ लो, लेकिन भाई वही अगर दूसरे क्लास का बंदा आ जाए या फिर दूसरे स्कूल का बंदा आ जाए और तुम्हारे से लड़े या फिर बदतमीजी करे, ठीक है, धौस जमाए अपना, तो भाई तुम पूरा क्लास एक साथ खड़े हो जाओगे और उसे भाई तुम मजा चखा दोगे। भले यार तुम आपस में कितना भी लड़ रहे थे, गर्ल्स ग्रुप क्यों नहीं लड़ रही थी, बॉयज ग्रुप क्यों नहीं लड़ रहे थे, लेकिन अगर कोई दूसरा बंदा आएगा ना भाई तो तुम सारे के सारे यूनाइट हो जाओगे, ठीक है, एक समान हो जाओगे, फिर तुम उसको मजा चखा दोगे। तो मनुष्य की जो अच्छाई है ना भाई, वो एक ज्वाला है जिसे छिपाया जा सकता है लेकिन बुझाया नहीं जा सकता, ठीक है। अब लावा को भाई तुम माउंटेन के अंदर में छुपा सकते हो, माउंटेन के पीछे छुपा सकते हो, ठीक है, लेकिन उसे तुम फटने से तुम कभी रोक नहीं सकते हो, तुम उसे पानी डाल डाल के कभी बुझा नहीं सकते उस लावा को। और सेम चीज भाई हमारी अच्छाई पर भी लागू होता है, ठीक है। मैंने तुम्हें पिछले दो एग्जाम्पल में समझा दिया, वो भाई वाला और स्कूल वाला, कि कैसे तुम एक तरह से यूनाइट हो जाते हो, भले तुम आपस में लड़ते हो लेकिन यूनाइट हो जाते हो, ठीक है ना। चलो अब nelson mandela बताते हैं कि पूरे जीवन में इंसान यार बस दो बंधनों से बंधा होता है। एक तो भाई पहले उसकी फैमिली की बंधन होती है, ठीक है, उसके पेरेंट्स होते हैं, उसकी वाइफ होती है, उसके बच्चे होते हैं, और दूसरा बंधन होता है भाई उसके लोग, उसके कम्युनिटी, उनकी सोसाइटी, उनकी कंट्री, ठीक है। इन दो बंधन से वो बंधे होते हैं, इन्हीं दो बंधन से बने होते हैं, ठीक है, या फिर इनके दायित्व से वो बंधे होते हैं। वो उनका दायित्व होता है, उनके, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो उनके लिए कुछ करे। तो पहले भाई कोई भी इंसान अपनी फैमिली के लिए सोचता है और फिर भाई वो अपने सोसाइटी के लिए, अपने लोगों के लिए सोचता है, अपने गांव के लिए, मोहल्ले के लिए सोचता है, और फिर भाई वो अपने देश के लिए सोचता है, ठीक है। और उसके लिए जो भी जरूरतमंद चीजें होती है वो अपने अकॉर्डिंग वो करता है, जितनी उसकी एबिलिटी है वो उसके अकॉर्डिंग वो अपना करता है। लेकिन भाई ये सब चीजें साउथ अफ्रीका में यार इम्पॉसिबल सा चीज था, ठीक है। और खासकर भाई उन लोगों के लिए जो nelson mandela जैसे दिखते थे, यानी कि ब्लैक थे, नॉन व्हाइट थे, उनके लिए भाई ये इम्पॉसिबल सा चीज था कि वो अपने फैमिली के लिए कुछ जरूरतों की चीजें लाकर पूरा कर सके, ठीक है। क्योंकि यार वहां पे बहुत ही स्ट्रीम भेदभाव होता था यार, मतलब कि स्ट्रीम डिस्क्रिमिनेशन था, अंतिम ऊंचाई को छू चुका था यार वो, बहुत ही डिस्क्रिमिनेशन होता था। इसलिए nelson mandela कहते हैं कि यार ये इम्पॉसिबल सा चीज था कि तुम अपने दायित्व को निभा सको। और भाई अगर गलती से भी वहां साउथ अफ्रीका में कोई अगर इस सिस्टम के अगेंस्ट में, यानी इस डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट में आवाज उठाता था, तो भाई वहां की सरकार उसे अलग कर देती थी, अपने परिवार से अलग कर देती थी, ठीक है, अपने बच्चों से, अपनी पत्नी से भाई उसे अलग कर देती थी, अलग एक जीवन बिताने के लिए बोलती थी, और बहुत ही यार बहुत ही कष्ट झेलना पड़ता था उन्हें। और nelson mandela के साथ भी भाई ये चीज हो चुकी है, ठीक है। उन्होंने भी भाई एक पुत्र होने का, एक भाई होने का, एक पति होने का, एक पिता होने का भाई अपना दायित्व नहीं निभाया, क्योंकि उन्हें भाई अलग रहना पड़ा, ठीक है, क्योंकि उन्होंने ये इस सिस्टम के अगेंस्ट में आवाज उठाई थी, इसलिए वहां की गवर्नमेंट ने इन्हें अलग कर दिया, अपने पूरी फैमिली से अलग कर दिया भाई।
और ऐसा नहीं था कि भाई nelson mandela बचपन से ही इस फ्रीडम के भूखे थे, ठीक है, कि उन्हें फ्रीडम चाहिए ही चाहिए। नहीं भाई, उन्हें फ्रीडम थी ना यार। वो अपने माँ के झोपड़ी के आसपास में यार खेत में दौड़ सकते थे, इसकी उन्हें स्वतंत्रता थी, उसकी उन्हें फ्रीडम थी, वो जहाँ चाहे वहाँ दौड़ सकते थे, ठीक है। उनके गाँव में जो भाई तालाब था उसमें वो जहाँ तक जा सके वहाँ तक तैर सकते थे भाई, ठीक है। बैलगाड़ी जो चलती थी भाई उस पर वो धीरे धीरे घूम सकते थे। इन सारे चीजों की फ्रीडम उन्हें थी। अब एक बच्चे को भाई क्या ही फ्रीडम चाहिए, उसे तो खेल कूद करना है, ठीक है। तो उस समय तक जो उन्हें समझ में आता था उनके लिए वो फ्रीडम था भाई। लेकिन जैसे जैसे वो बड़े हुए और जैसे जैसे उन्हें जरूरतों का सामना करना पड़ा, ठीक है, जैसे जैसे वो यूथ हुए, तब उन्हें रियलाइज हुआ कि नहीं यार, वो तो बस मेरा एक बचपना था, जरूरत की चीजें तो अब मुझे चाहिए, ये मेरी फ्रीडम छीननी जा रही है धीरे धीरे, ऐसा उन्हें फील होने लगा। क्योंकि यार उनकी स्वतंत्रता पे, उनकी आजादी पे भाई रोक था। वो ना तो भाई रात में कहीं पे घूमने जा सकते थे, जो मन करता था भाई वो भी पढ़ नहीं सकते थे, ठीक है, और जहाँ मन चाहे वहाँ भी नहीं पढ़ सकते थे, जहाँ मन चाहे वहाँ घूम नहीं सकते थे, ठीक है, अस्थायी रूप से रह नहीं सकते थे। तो भाई इन सब चीजों पे भाई उन्हें रेस्ट्रिक्शन लगाया गया था और तब उन्हें फील होने लगा कि हाँ यार मेरी फ्रीडम छीनी जा रही है। और भाई फिर उन्होंने ठान लिया कि अब तो भाई मैं अपनी आज़ादी लेकर आऊंगा, ठीक है, जो भी उनकी जो बेसिक आज़ादी थी, जो भी बेसिक नीड्स की जरूरतें थी, उनकी आज़ादी तो मैं लेके ही रहूंगा, उन्होंने ठान लिया था भाई उसी समय। और धीरे धीरे भाई उन्होंने इस बात को समझा कि सिर्फ केवल वही नहीं थे जिनकी आज़ादी छिन रही थी, ठीक है, या फिर जिनकी आज़ादी छिन चुकी थी, उनके जैसे भाई बहुत से भाई बहन थे, बहुत सारे लोग थे जिनकी आज़ादी भी छिन चुकी थी nelson mandela की तरह। उनके जैसे दिखने वाले सभी इंसान की भाई आज़ादी छिन चुकी थी, यानी कि जो भी नॉन व्हाइट थे, ठीक है, जो ब्लैक लोग थे, उनकी आज़ादी छिन चुकी थी। और तब भाई उन्होंने ठान लिया कि मैं इन सब के लिए लड़ूंगा, सिर्फ मेरे लिए नहीं, इन सब के लिए लड़ूंगा, ठीक है। और तब भाई उन्होंने एएनसी पार्टी को ज्वाइन किया, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी को उन्होंने ज्वाइन कर लिया। और भाई जब वो इस राह पर चले, ठीक है, इस रास्ते पे चले कि मुझे आज़ादी लेनी है, गवर्नमेंट से छीननी है, ठीक है, तब भाई एक डरपोक व्यक्ति को साहसी इंसान बना दिया गया, ठीक है। लॉ पे चलने वाले, कानून पे चलने वाले व्यक्ति को भाई अपराधी साबित कर दिया गया। 1964 में अपराधी साबित कर दिया गया था, देशद्रोही साबित कर दिया गया था और उन्हें जेल में बंद कर दिया गया था, परिवार से अलग कर दिया गया था भाई उन्हें, जीवन को प्यार करने वाले को भाई साधु बना दिया, ठीक है। मतलब कि यार उन्होंने अकेले रहने पर इन्हें मजबूर कर दिया। और उन्होंने भाई सबके लिए लड़ना इसलिए चाहा ना क्योंकि उन्हें पता था कि मैं सिर्फ अपनी स्वतंत्रता लेके खुश नहीं रह सकता हूँ, मेरे जैसे दिखने वाले हर एक व्यक्ति की स्वतंत्रता यार मेरे लिए मायने रखती है, इसलिए यार उन्होंने सबके लिए लड़ना सही समझा। अब कोई भी इंसान यार दूसरे की दुख देखकर कैसे खुश रह सकता है? तुम तभी खुश रह सकते हो भाई जब सामने वाला बंदा भी खुश है। और भाई जो इंसान दूसरे की फ्रीडम छीनता है, दूसरे की स्वतंत्रता को छीनता है भाई, वो एक घृणा के लायक है, ठीक है, उसे हेट के सिवा और कुछ भी नहीं मिलेगा। और nelson mandela भाई खुद भी खुश नहीं रह सकते थे दूसरे की आजादी छीन कर, ठीक है। इसका मतलब यार बहुत गहरा है, ठीक है, तो तुम्हें इस गहराई को समझना पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि nelson mandela भाई जैसे ही फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बने साउथ अफ्रीका के, तो वो चाहते भाई तो जो भी उनके साथ अत्याचार हुआ था वो सेम चीज वो रिपीट कर सकते थे व्हाइट लोगों के साथ, ठीक है, क्योंकि भाई अब सारी पावर उनके पास थी। जो भी उन्होंने सहा था भाई, जो भी डिस्क्रिमिनेशन हुआ था उनके साथ में, ठीक है, भाई मतलब कि यार पुअर क्वालिटी की पब्लिक फैसिलिटीज मिलती थी, वो सेम चीज भाई व्हाइट लोगों को वो दे सकते थे और सारा भाई जितने भी नॉन व्हाइट थे उनको भाई फिर से खुश कर सकते थे। लेकिन वो ऐसा नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि यार इस समाज में सभी व्यक्ति को इक्वली राइट्स दिया जाए, इक्वली फ्रीडम दिया जाए, ठीक है, कोई भी भेदभाव ना हो। इसलिए भाई वो यहाँ पर लिखते हैं कि मैं खुद खुश नहीं रह सकता हूँ दूसरे की खुशी छीनकर, मैं खुद से स्वतंत्र नहीं रह सकता हूँ दूसरे की स्वतंत्रता को छीनकर। ये जो चैप्टर है ना भाई, इसमें ना भाई हर वर्ड का, हर चीज का यार मतलब बहुत गहरा है, ठीक है। तो तुम्हें इस चीजों की गहराई से समझनी पड़ेगी इन सब चीजों को। और सिर्फ एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो तो यार फर्क नहीं पड़ता, कुछ कुछ चीजें याद कर लो, ठीक है, जैसे उनके साथ क्या क्या अत्याचार होती थी। मैंने शुरू में जो पांच मिनट बताया ना भाई, पांच छह मिनट का जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो देख लोगे सारा एग्जाम खत्म तुम्हारा, सब चीज पास कर जाओगे तुम, कुछ करने की जरूरत नहीं तुम्हें। और आज भाई मैं तुमसे कुछ भी नहीं कहूंगा, ठीक है, मैं बस तुमसे इतना कहूंगा कि अगर ये चैप्टर समझ में नहीं आया ना तो भाई इस वीडियो को दोबारा देखो, तिबारा देखो, जितनी बार हो सके उतनी बार देखो और इस चैप्टर को अच्छे से समझ लो, ठीक है। और भाई अपने उन दोस्तों के साथ भी शेयर करो जो कहते हैं कि भाई ये चैप्टर मुझे समझ में ही नहीं आया। बाकी भाई तुम देख लो, जो करना भाई तुम कर लो। बाय।